Hello and welcome back to World of Geopolitics जब रश्या का रस्ता लेथुएन्या ने रोप दिया था कंदिनिन ग्रैट तक तब ही तीनों बॉल्टिक देशों का फ्यूचर खत्रे में पड़ गया था और शायद कुछ समय बाद ये देश बचे ही नहीं और जो खत्रा इंके सर में मणरा रहा है वो अब सच भी होने जा रहा है एस्टोनिया की प्राइम मिनिस्टर ने ये कह दिया कि रovan वाईप आओट एस्टोनिया ओफ त ल मंद जिसका हिंदी में ट्रांसलेशन ये होगा कि रश्या एस्टोनिया का नक्षे से अस्तित्व ही मिटा देगा किसी भी देश के पीम के मुँझे ऐसा स्टेट्मेंट आना एक बहुत बड़ी बात है जो ये क्लियरली दिखाता है कि नेटो बस हाथ पे हाथ धरे रह जाएगा और एस्टोनिया का अस्तित्व मिट जाएगा एस्टोनिया के करेंट प्राइम मिनिस्टर ने ऐसा इसी लिए कहा क्योंकि रश्या का एक हेलिकॉप्टर जो मिसाइलों से लैस था उसने एस्टोनिया की एर स्पेस को वाइलेट किया उसके अंदर घुसा आराम से कुछ मिनुट तक उरता रहा और फिर बड़े आराम से डिफरेंसेस हमय हम खाढू है मगर इफ नेटो के रूल के हिसाब से यहां बात करें तो अभी तक नेटो के फोर्ट için को कम से जिससे लोग लगने से पहले दो बार सोचते से अब वो धीरे धीरे बहुत ही वीक पड़ते जा रही है और इसमें कहीं निकें यूएस का बहुत बड़ा रोल प्ले हो रहे हैं क्योंकि इस इंसिडेंट के बारे भी यूएस ने ना कुछ बात कहीं ना कई प्रेस कॉंसरेंस कुछ नहीं यूएस चाप अपना मुँ बंद करके बैठा हुआ है जबकि यहां रशिया आया एस्टोनिया के एर स्पेस को वाइलेट किया और बड़े आराम से चला बेगिया बीना कोई रेपकर्शन चाहिए अगर एस्टोनिया के डर के लेवल की बात करें तो उनका डर बहुत जादा है और उनका डर ना लाजमी भी है क्योंकि रशिया ने अभी कुछ दिन पहले ही एक ऐसा जिर्द अभ्याज किया जिसमें वो इस बत के प्रैक्टिस कर रहे थे कि वो अंधा दुन मिसाइल कैसे फैर करेंगे एस्टोनिया में जिसके बारे एस्टोनिया ने अफकोर्स इंटरनाशनल मीडिया या फिर इसके आवाज उठाई बट वंस अगिन यूएस के रिस्पॉंस उससे कुछ भी नहीं मिली और बहुत से आटिकल्स और बहुत से एकसपॉर्ट्स ने क्लियरली बता दिया है कि एस्टोनिया लिथ्वीनिया और जो बल्टिक देश है इन देशों में नेटो के प्रेजन्स बहुत ही ज़्यादा कमजोर है मुश्किल से NATO के हजार सोलजर्स है वहाँ पे और वहाँ पे कोई भी nuclear power missiles नहीं है कोई भी nuclear weapons नहीं है और तो और वहाँ पे बहुत ही मुश्किल से कोई military drill होती है सबसे recent जो हुई भी थी वो थी फ्रेंस paratroopers की जो फ्रांस के paratroopers वहाँ आए कुछ drills किये और वहां से वापस चलेए उसके अलावा इस पूरे साल किसी भी देश ने आके एस्टोनिया में कोई भी drills नहीं की ना ही NATO ने अपने soldiers बढ़ाए है ना कोई weapons दिये है तो इन सारे चीजों का मंदे नजर रखते हुए एस्टोनिया में डर्क मोहल और तो और एस्टोनिया के प्राइम मिनेशर का ऐसा बात बोलना एकदम प्राक्टिकल और जायज है अगर क्यूचर के प्रेडिक्शन की बात करें तो एक चीज हो सकता है कि शायद रशिया थोड़ा सा हिस्सा कबजा ले एस्टोनिया का और फिर वहां रुख जाए और फिर उसके बाद सारे देश आकर पीस कर ले क्योंकि ऐसा अब पॉसिबल नहीं है कि रशिया बॉल्टिक डेशों को इन्वेड नहीं करेगा आज नहीं तो कल रशिया किसी बॉल्टिक डेश को ज़रूर इन्वेड करेगा बट अगर वर्ल डीडर्स ये सोचेंगे कि एस्टोनिया का एक चोटा सा हिस्सा अगर रशिया ने कबजा दे लिया था कोई बात नहीं उसके बाद हम लोग पीस मेंटेन कर लेंगे तो वो होगी सबसे ज़ादा बड़ी गल्ती क्योंकि World War 2 में भी अडॉल फिटलर ने ऐसे ही छोटे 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 एरियास करते करते पूरे के पूरे देशों को ही कबजार लिया था और बहुत देश बत हाथ पे हाथ धरे बैठे रह गये थे और उसका सबसे प्राइम एक्जाम्पल था जर्मनी का इन्वेजिन ऑन पोलन तो इतने सालों के बाद और इतने modern advancement के बाद क्या humankind फिर सो वही mistake करेगा या फिर humankind इस बार World War 3 को होने से पहले ही रोग देगा इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे कनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमें अपना support दिखाएं Thank you